हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ताज़े हरे मटर की स्टार samosa बनाएंगे, वो भी बिना मैदे का डो लगाए और बिना मैदा बेले, एकदम यूनिक तरीके से, बहुत आसान तरीके से। आप सबको आज का ये विधि बहुत पसंद आएगी। तो चले रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने मिक्सर जार में एक कटोरी जितना हरे मटर ले लिए हैं। अभी इसमें एक मिर्ची दे देंगे, आप अपने स्वाद अनुसार तीखा देना। थोड़ा सा एक बड़ा चम्मच जितना यहाँ पे पोहा डाल देंगे, सूखी पोहा। दोस्तों आप भी पोहा को ज़रूर डालना और इसके डालने का कारण मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो इसको दरदरा पीसना है, एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। तो दूसरे एक पैन चढ़ा दिए है, उसमें एक बड़ा चम्मच जितना तेल डाल देंगे। अभी यहाँ पे एक इंच अदरक को कद्दूकस करके डाल देंगे। एक छोटा चम्मच जितना साबुत जीरा ले लेंगे, एक छोटा चम्मच जितना सौंफ डाल देंगे और एक छोटा चम्मच जितना कुटा हुआ धनिया डाल देंगे। दोस्तों सौंफ और धनिया डालने से हमारे समोसे के फीलिंग्स जो बनाएंगे ना बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो इसको थोड़ा एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में सौते कर लेंगे। उसी के संग थोड़ा ड्राई मसाला भी दे देंगे। दे देंगे एक छोटा चम्मच जितना जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच जितना कश्मीरी रेड चिली पाउडर, आधा छोटा चम्मच जितना आमचूर पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच जितना गरम मसाला डाल देंगे। सबको अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पे ड्राई मसाला जले ना, इसलिए तुरंत इसको मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद जो हरे मटर का पेस्ट हमने बना के रखे थे तुरंत इसी में डाल देना है और डाल के अच्छे से सूखी मसाले के संग इसको मिक्स कर देंगे ताकि सूखे मसाले जो है हमारा जले ना। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसको मीडियम फ्लेम में दो मिनट के लिए थोड़ा अच्छे से पका के भून लेंगे। तो देखो ये अच्छे से पक गया है। अभी इसमें दो उबले हुए आलू को हाथ में थोड़ा क्रश करके दे देंगे और आलू को भी ये मसाले के संग अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में भून लेंगे। दोस्तों आप चाहो तो यहाँ पे पनीर या मूंगफली भी डाल सकते हो, इसमें हमारा ये स्टफिंग का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। तो अभी मैं इसमें नहीं डालूंगी ये सब। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे, एक छोटा चम्मच जितना। हल्दी को भी अच्छे से सबके संग मिक्स कर लेंगे और आधा कप जितना कटा हुआ हरा ताज़ा धनिया डाल देंगे। इसको भी इसके संग सब मसाले के संग अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से इसको एक मिनट के लिए पका के भून लेंगे। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे मेरा मसाला जो है एकदम परफेक्ट तरीके से भून के तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस मसाले को एक प्लेट में निकाल के थोड़ा ठंडा कर लेंगे। दोस्तों मैंने बोला था कि मैदा को ना बेलेंगे और ना डो बनाएंगे, तो मैदा का पहले बैटर बना लेते हैं। तो देखो यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है, इसमें दो कटोरी जितना मैदा डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच जितना। थोड़ा हाथ में अजवाइन लेके अच्छे से इसको क्रश करके डाल देंगे। अजवाइन देने से ना इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। दो चम्मच जितना गरम तेल डाल देंगे। दोस्तों, गरम तेल डालने से हमारा ये बैटर बहुत अच्छा बनेगा। और यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। पहले आधा कप जितना पानी डालेंगे, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखोगे यहाँ पे बैटर जो है बहुत ही ठीक रहेगा। तो इसमें और आधा कप जितना पानी डाल देंगे और फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद एक अच्छा सा स्मूथ सा बैटर जो है बन के रेडी हो जाएगा। दोस्तों, आपके पास ज़्यादा पानी भी लग सकता है या कम भी लग सकता है, लेकिन बैटर का जो कंसिस्टेंसी है इस टाइप का रखना है, ना ही ज़्यादा बहुत ही पतला और ना ही ज़्यादा बहुत ही गाढ़ा। एकदम परफेक्ट हमारा ये बैटर बन के रेडी हो गया है समोसे का। तो अभी इस बैटर से कैसे samosa बनाया जाता है चले फिर देख लेते हैं। तो पहले से मैंने गैस के ऊपर तवा को चढ़ा दिए हैं। तवा जब अच्छे से गर्म हो जाए तो मीडियम फ्लेम कर देंगे और जो बैटर बना के रखे थे उसको पहले एक बार अच्छे से मिक्स करके एक चम्मच उठा के इस टाइप का फैला देंगे। तो दोस्तों, इस तरह से हम samosa बनाएंगे ना, इसमें ना ही ज़्यादा तेल चाहिए और ना ही ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत है। हम जब samosa का डो बनाते हैं ना तब बहुत अच्छे से मयाम देते हैं, लेकिन इस टाइप का samosa का पेपर जो बनाएंगे, सीड्स जो बनाएंगे, इसमें ज़्यादा तेल या घी की ज़रूरत नहीं है। एक तरफ देखेंगे ना तो ये समोसे का जो सीड्स हमने बना के रखेंगे ये बहुत ही हेल्दी भी हो जाएगा। तो इस तरह से आपको कुछ भी नहीं करना है, खाली एक चम्मच उठा के इस टाइप का फैला देना है और खुद ब खुद ये जो सीड्स है अपने आप निकल के आ जाएगा बहुत जल्दी ईजी तरीके से। इसको कुछ ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप देख सकते हो आसानी से ये निकल के आ जाएगा। और एक संग देखो मैं कितने सारे सीड्स को जो है बना के रेडी कर लिए है। ये तो ना ही फटेगा और ना ही ख़राब होगा। ऐसे सीड्स बनाएंगे ना samosa का तो ये बहुत क्रिस्पी भी बनेगा। तो इसको एक ले लेते हैं और फिर सीड्स का चारों साइड का काट के बीच का स्क्वायर शेप का सीड्स निकाल के ले लेंगे। इसी तरह के सारे सीड्स को काट के इस टाइप का स्क्वायर शेप को बना लेंगे। तो अभी दूसरे एक बॉल में थोड़ा एक बैटर और बना लेंगे। तो यहाँ पे चार चम्मच जितना मैदा ले लेंगे और थोड़ा सा चुटकी भर नमक डाल के इसका थोड़ा थोड़ा पानी डाल के फिर से एक स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। ये बैटर को भी ना ही ज़्यादा पतला रखेंगे और ना ही ज़्यादा इसको गाढ़ा बनाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के देख सकते हो कंसिस्टेंसी जो है बैटर का इस टाइप का कर लेना है। तो देखो मेरा ये बैटर भी एकदम बन के रेडी हो गया है। अभी जो सीड्स को हमने काट के रखे थे एक सीड्स को ले लेंगे और इसके चारों साइड में उंगली से ये बैटर को जो है बना के रखे थे उंगली से थोड़ा थोड़ा लेके चारों साइड में लगा देंगे। ज़्यादा नहीं लगाना है, एकदम थोड़ा थोड़ा लेके इसको डाल देंगे, लगा देंगे साइड में। तो अभी जो मैंने मसाले का जो स्टफिंग बना के रखे थे, वो मसाला को भी हाथ में थोड़ा लेके दबा दबा के गोल शेप दे देंगे। और गोल शेप करने के बाद ये सीड्स के बीच में वो मसाला का स्टफिंग को रख देंगे। और रखने के बाद सीड्स के जो कोना है, कोना को एक एक को पकड़ के इसके ऊपर इस टाइप का करते जाएँगे। एक साइड का कोना लेके रखेंगे, फिर दूसरे साइड का कोना लेके इसके ऊपर चिपका देंगे और फिर बाकी दोनों साइड का कोना लेके भी इस टाइप का एक के ऊपर एक चिपका देंगे। तो देख सकते हो दोस्तों कितना प्यारा सा एक स्टार शेप का हमारा ये samosa बन के रेडी हो गया है। साइड का जो कॉर्नर है ना, उसको थोड़ा आप इस टाइप का हाथ से दबा देना। तो देखो ना कितना सुंदर, कितना प्यारा ये लुक आया है हमारा ये समोसे का। दोस्तों आप भी घर में इसको एक बार ज़रूर बनाना और अगर बनाओगे ना तो मुझे कमेंट में भी बताना कि कैसा बना है। तो मैं एक बार में जितना तल लूँगी samosa उतना मैंने बना के रखे हैं। अभी बाद का मैं बाद में बनाऊँगी। तो पहले से तेल को गरम करके रखे थे, अभी तेल को जो है एकदम मीडियम कर देंगे। पहले तेल को अच्छे से गरम कर लेना है, फिर मीडियम फ्लेम में एक एक समोसे को मैं डाल दूँगी। तो एक बार में जितना आएगा उतना डाल दूँगी। दोस्तों आपके पास घर में ज़्यादा आदमी या ज़्यादा मेंबर हो तो काम और भी आसान हो जाएगा। एक जना बनाएँगे और एक जना फ्राई करते जाएँगे तो हमारा काम भी बहुत जल्दी इजी हो जाएगा और बहुत जल्दी हम ढेरों सारे samosa फ्राई कर सकते हैं। तो देखो इस टाइप का मीडियम फ्लेम में समोसे को थोड़ा उलट पलट के दोनों साइड का जो है गोल्डन लाल करके फ्राई कर लेंगे और ज़्यादा इसको लाल नहीं करेंगे क्योंकि ये सीड्स पेपर जो है बहुत ही पतला है और इसको धीरे धीरे फ्राई करेंगे ना तो ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा। तो दो से तीन मिनट में हमारा ये samosa जो है अच्छे से फ्राई हो गया है। अभी इसको तेल से निकाल के प्लेट में लेते जाएँगे। दोस्तों देख सकते हो इसका कलर जो है कितना प्यारा आया है। इसी टाइप का गोल्डन लाल कलर का कलर हमें चाहिए। तो इस टाइप का बाकी सारे समोसों को भी निकाल के ले लेंगे और जो बाकी सीड्स को है उसको भी samosa का लुक दे के इस टाइप का फ्राई करते जाएँगे। तो देखो दोस्तों मेरा सारा samosa जो है एकदम बन के रेडी हो गया है। इस तरह से samosa बनाएँगे ना तो ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी और करारे लगते हैं। दोस्तों हमने शुरू में जो मसाले के संग पोहा को पीसे थे ना, पोहा डालने के कारण अंदर का जो फीलिंग्स है वो भी बहुत क्रिस्पी और करारे रहेगा और आप इसको दो से तीन हफ्ता तक स्टोर कर पाओगे, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों मेरा ये सारे samosa बन के रेडी हो गया है। आप इसको मनपसंद चटनी के संग सर्व कर सकते हो। और दोस्तों मेरा आज का ये स्टार samosa का रेसिपी अच्छा लगे तो चैनल को SBSCRIBE करके लाइक SHARE करना। फिर मिलेंगे नए रेसिपी के संग। Bye bye.